बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार सी nihari और जो कि सबकी फेवरेट होती है। और इसके लिए सबसे पहले मैंने एक कप ऑयल लिया है, जिसमें मैंने तीन मीडियम साइज़ अनियंस जो है ना वो कट करके फ्राई करने के लिए डाल दिया और हमारे अनियंस फ्राई हो गए हैं। तो इसमें जिंजर गार्लिक मैंने चॉप करके डाला है, आप पेस्ट भी डाल सकते हैं और इसको अच्छे तरीके से फ्राई करना है साथ में। और ये मैंने beef लिया है जिसके मैंने बड़े बड़े पीसेस करवाए हैं क्योंकि nihari में बड़े बड़े पीसेस ही मज़ा आता है। तो इसको आपने अच्छे तरीके से भून लेना है। अभी मैं एक हाथ से बुनाई कर रही हूँ तो आ, क्योंकि दूसरे हाथ में मोबाइल है और इसके बाद अच्छे तरीके से मैं इसकी बुनाई करूँगी। ये मैंने इसमें तकरीबन टू टेबल स्पून जो है ना वो nihari मसाला डाला है ताकि हमारी nihari बहुत ही ज़्यादा अच्छी सी बने। तो इसमें आपने मसाला डाल के अगेन इसकी अच्छी सी बुनाई करनी है। तो हमारा मसाला चला गया है और इसको भूनते हैं अच्छे तरीके से। अच्छा जी, बुनाई जो है ना मैंने बहुत ही अच्छी सी कर दी है और तकरीबन एक कप जो है ना मैंने इसमें दही जो है ना वो पेंट के डाल दिया है। और अब दही के साथ भी अगेन इसकी बुनाई करेंगे। जितनी अच्छी आप बुनाई करेंगे इतना ही अच्छा इसका रिज़ल्ट आएगा, उतनी ही अच्छी आपकी nihari बनेगी। तो अब दही के साथ अच्छे तरीके से बुनाई करने के बाद आपने इसमें डालना है अपने बाकी के इंग्रेडिएंट्स, जिसमें सॉल्ट मैंने डाला है। आप सॉल्ट जो है ना वो अकॉर्डिंग टू your test डाल सकते हैं, जितना आपको पसंद है, कम ज़्यादा। और अच्छा जी, सॉल्ट डालने के बाद ना इसमें पानी डालना है। पानी आपने अच्छा खासा डालना है कि आपका जो beef है वो भी अच्छे तरीके से गल जाए और इसमें आपको थोड़ी सी ग्रेवी भी रखनी होती है, तो इस हिसाब से जो है ना आप पानी डालें। अब जो है ना इसको एक मिक्स करके तो इसको प्रेशर पर लगा देना है तब तक के जब तक हमारा जो beef है वो अच्छे तरीके से गल जाए। तो ये मैंने इसको खोल दिया है और इसकी मैंने ये ऊपर से तरी निकाल दी है। और तरी निकालते हैं आप तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी आपकी बाद में जो है ना रिज़ल्ट्स आते हैं, वरना जब आप इसमें मैदा और पानी मिक्स करके डालते हो ना तो जो तरी होती है वो गायब हो जाती है। तो ये मैंने टू टेबल स्पून मैदा लिया था और उसको मैंने पानी में मिक्स करके इसमें डाल दिया है। और अब आपने इसको मिक्स करते रहना है, जितनी आपको गाढ़ी ग्रेवी चाहिए तब तक आपने इसको पकाना है। मुझे ज़रा ज़्यादा गाढ़ी चाहिए तो मैं ज़्यादा पकाऊँगी, आप अपने हिसाब से कर लीजिएगा। अच्छा जी, थोड़ा सा पकाने के बाद जितनी मुझे गाढ़ी चाहिए थी उतना करने के बाद मैंने इसमें जो तरी थी वो ऊपर से डाल दी है और इसको मैंने सर्व कर दिया है। मैंने हरे धनिया इसके साथ सर्व किया है और साथ ही मैंने इसमें अदरक डाला है। तो आप मुझे ज़रूर बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफ़िज़।